Hello everyone, मैं आपका स्वागत करती हूँ हमारे चैनल Landed in Germany के Quick Help Series में इस सीरीज में हम आपको help करेंगे आपके Quick Questions के साथ, Doubt के साथ तो बात करते हैं आज ये जो एक Doubt होता है हमारे मन में अगर आप नए नए आए हो जर्मनी में कि ये हमारे Indian Groceries कहां से खरीदें आप Revy, LD, Netto जैसे Super Markets में जाते हो और आप देखते हो कि वहाँ पर आटे जैसा कुछ नहीं मिल रहा है, वहाँ पर दालें, वहाँ पर चावल आपकी टाइप के नहीं मिल रहे और लोग आपको सजेस्ट करते हैं कि यार आटे की जगे वाइजन में ले लो, कैसे मैदा कैसे यूज़ कर ले, यह वाला टाइप ले लो, पर बात नहीं बनती है न, तो यहां की जो फोरिंब कंट्री से उनका ये कांसेप्ट होता है कि यहां पर कंट्री specific मार्केट होते है न जर्मिनी में भी अशा है कि यहां इंडियन पर मार्केट स यहां पर जाके आप स्प्यूपिकली इंडियन ग्रोशरीज की शॉपिंग कर सकते हो और आप इन शॉप्स में जाओगे, आपको पूरा समान मिलेगा, फुल-उन आपको मिलेगा, सारी तरह की दाल, चावल, छोले, राजमा, आपको आटे मिलेंगे, बेसन मिलेगा, आपको जैसे की वरत का भी आटा चाहिए न, कुट्टू आटा वो भी मिलेगा, तो वरत के रिले समान का, जैसे हुली के पहले थोड़े रंग आजाएंगे, पिछकारी ताइप छोटा मोटा आज आज आता, मत ऐसे बहुत अच्छा नहीं होता, पर थोड़ा बहुत काम चलाने के लिए एक फॉरन कंट्री में आपको इनफ सुपोर्ट मिल जाता है, तो भूलिएगा मत, स सोना फूद्स के, वो हमसे तोड़ा सा दूर है, तो हम वहां नहीं जाते हैं और अगर आपके स्टोर्स जो हैं नियर एस्ट वो इतने नियर नहीं है, तो आप ऑनलाइन ऑप्शन भी ट्राए कर सकते हो, जैसे बर्लिन के लिए स्पेशली हैं, इंडियन सुपरमार्केट. और यहां पे है Spice Village.de, तो हो सकता है, आपकी सीटी में भी ऐसे ओप्शन हो जो आपको घर पे डिलिवर कर दे इंडियन ग्लॉसरीज, तो इंडियन स्टोर्स एक्जिस्ट करते हैं, जहां पे आपको सब कुछ मिल जायागा अपने इंडियन खाने बनाने के लिए, और यहा दनिया, मिर्ची, पुदीना बहुत इसली मिल जाता होता है और बहुत सस्ता मिल जाता होता है, तो मतलब हम तो अभी धनिया लेने जाते हैं, तो तरकिस शॉप हमें पता है, पासवाली उससे गुच्छी बर इतना बड़ा दनिया मिल जायागा, और एक डेड यूरो में हम मतलब दो हकते का काम चल जाता है, तो ये चीजें करना जरूर याद रखें, आटा दालचावल की बात कर ही रहे थे, तो आपको एक लेटेस्ट अपडेट दे देते हैं, कि इंडिया ने आटे के एक्सपोर्ट बंद कर दिया है, जिस वज़े से जर्मनी में और बाकी कंट जाएगा, और जो अभी आटा मिल रहा है, वो कुछ फिल वीट आटा है, वो एकदम से वो जैसे आशिरवाद का आटा था था था, वैसा नहीं है, थोड़ा सा ब्राउनिश में है, थोड़ा सा प्यॉर जादा है, तो आशा करते हैं कि आपको इस वीडियो से हेल्प मिली हो